यूं तो लोग खाने पीने के मामले में कहीं भी चले जाते हैं, खाने को लेकर कुछ भी करते हैं, लेकिन आज हम इस रिपोर्ट में एक ऐसी ही वारदात बताएंगे जिसके बारे में आप सुनकर कई दफ़ा सोचेंगे, आखिर खाने को लेकर लोग ऐसा कैसे कर सकते हैं। जी हाँ, आज हम इस रिपोर्ट में बात करेंगे लोगों के द्वारा चाव से खाने वाले पिज़्ज़ा के बारे में। पिज़्ज़ा तो आपने सभी ने खाया होगा, आपने तरह तरह के पिज़्ज़ा भी खाए होंगे। सब अपनी अपनी पसंद के मुताबिक ही इसमें टॉपिक्स डलवाते हैं। कोई वेजिस के लदा हुआ पिज़्ज़ा खाना चाहते हैं, कोई चीज़ी पिज़्ज़ा खाना चाहते हैं, तो किसी को चिकन या फिर चीज़ बर्स्ट पिज़्ज़ा पसंद होता है। हालांकि आज तक आपको कभी किसी ने सांप वाला पिज़्ज़ा ऑफर नहीं किया होगा। अब यह कमाल भी पिज़्ज़ा बनाने की लीडिंग कंपनी पिज़्ज़ा हट दिखा रही है। जी हाँ दोस्तों, एक रेस्टोरेंट अपने ग्राहकों को snake यानी कि सांप वाला पिज़्ज़ा ऑफर कर रहा है। CNN की एक खबर के अनुसार बता दें कि पिज़्ज़ा हट की ओर से आपने हांगकांग बेस्ड कस्टम्स को snake पिज़्ज़ा दिया जा रहा है। कंपनी का कहना है कि ये उनके लिए एक स्पेशल एडिशनल है, न सिर्फ कड़ाके की ठंड में लोगों को गर्म रखेगा बल्कि ये उन्हें snake मीट का भी फ्लेवर भी देगा और चीज़ के साथ चखने को मिलेगा। यूँ तो पिज़्ज़ा हट एक अमेरिकन कंपनी है जिसकी आउटलेट दुनिया भर में फैली हुई है। तरह तरह के लोग अपने पसंद के अनुसार पिज़्ज़ा को लेते हैं। इसने अभी हाल में ही हांगकांग में snake पिज़्ज़ा की शुरुआत की है। जी हाँ, जो कि बेहद ही चौंकाने वाली खबर है। सोशल मीडिया पर इसकी मार्केटिंग देखने के बाद लोग बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। हालांकि जिन ग्राहकों को टारगेट किया गया है वो हांगकांग के हैं और जहां लोग चाव से सांप का मांस खाना पसंद करते हैं और सर्दियों में इसका सूप भी पीते हैं। दक्षिणी चीन के बाद यह साउथ एशिया में कुछ हिस्सों में भी पसंद किया जाने लगा है। ऐसे ही क्षेत्रों के लिए यह खास पिज़्ज़ा लॉन्च किया गया है। चीन के कुछ हिस्सों में सांप की खेती पहले भी हो रही थी, अब कई और देशों में snake फार्मिंग भी शुरू हो गई है। आपने तरह तरह की फार्मिंग सुनी होगी, फिश फार्मिंग, वेजिटेबल फार्मिंग और अब snake फार्मिंग भी शुरू हो गई है। लोग इनके डिनर में बड़े चाव से सांप को खाते हैं। सोशल मीडिया पर snake फार्मिंग के कई वीडियोस भी आप देख चुके होंगे। ऐसे में इसके क्रेज का अंदाजा लगाया जा सकता है। ऐसे में अमेरिकी कंपनी ने पिज्जा में सांप के मीट को भी शामिल किया है। ये अपने आप में एक तरह से नई कोशिश है। आपको क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो फिलहाल आज की यह खास रिपोर्ट यहीं तक थी। ऐसे खबरों के साथ बने रहे हमारे चैनल के साथ।